चलिए दोस्तों बात करते हैं इस एक और क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में एग्जामिनर ने कहा if x is equal to में ए ब्रैकेट के अंदर बी माइनस का c, y is equal to में बी ब्रैकेट के अंदर सी माइनस का a, z is equal to में सी ब्रैकेट के अंदर ए माइनस का b, what is the value of x by में ए का क्यूब प्लस में वाई बाय में बी का क्यूब प्लस में जेड बाय सी का क्यूब। इसको सॉल्व कीजिए और बताइए कि इसका राइट आंसर क्या है। इस क्वेश्चन को करने के दो तरीके, अगर आपको फॉर्मूला याद है यानी फॉर्मूले के बारे में नॉलेज है तो आप इसका डायरेक्ट आंसर निकाल सकते हैं। जैसे यहाँ देखिए एक्स बाय में ए दे रखा है, वाई बाय में बी दे रखा है, जेड बाय में सी दे रखा है और ये बी माइनस का सी दे रखा है और यहाँ पर सी माइनस का ए दे रखा है और ये आपका ए माइनस का बी दे रखा है। तो इसका मतलब है इसका जो आंसर आएगा थ्री ए बी सी आएगा, यानी कि सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आएगा। ये कैसे आया उसके बारे में भी डिटेल समझेंगे, क्योंकि मुझे फॉर्मूले के बारे में पता था तो मैंने डायरेक्ट निकाल लिया। तो आइए चलिए इसे दोनों तरीके से करेंगे, जिसको फॉर्मूला पता है वो कैसे हैंडल करेगा और जिसको फॉर्मूला नहीं पता वो इसे कैसे हैंडल करेगा। तो चलिए आइए सॉल्व करते हैं। तो देखिए जिसको फॉर्मूले के बारे में नहीं नॉलेज है या वो भूल गया एग्जाम में तो इस क्वेश्चन को किस तरह से हैंडल करेगा। मान लेते हैं कि ए की वैल्यू मेरे पास वन है, बी की वैल्यू मेरे पास में आपका टू है और सी की वैल्यू कितनी है मेरे पास में थ्री। आपको ऐसी वैल्यू रखनी है जो छोटी से छोटी हो और आपके लिए कैलकुलेशन करने में आसान हो। तो मैंने ए की वैल्यू यहाँ वन रखी, बी की वैल्यू यहाँ टू रखी और सी की वैल्यू थ्री रखी। तो इसको सॉल्व करेंगे तो एक्स की वैल्यू जो आएगी मेरे पास में माइनस का वन आएगी, बी की वैल्यू मेरे पास में टू है, सी की वैल्यू थ्री है, ए की वैल्यू वन। इनको सॉल्व करेंगे तो मेरे पास में जो आपका वाई की जो वैल्यू आएगी वो मेरे पास में फोर आएगी। सी मेरे पास थ्री है, ए मेरे पास वन है, बी मेरे पास टू है। तो इसको सॉल्व करेंगे तो जेड की जो वैल्यू आएगी वो मेरे पास में कितनी आएगी, माइनस का थ्री आएगी। अब इन तीनों नंबर्स को मल्टीप्लाई करेंगे तो मेरे पास में सिक्स आएगा पॉजिटिव का। इन तीनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो पॉजिटिव का मेरे पास में आपका ट्वेल्व आएगा, ट्वेल्व आएगा। अब जरा देखिए यहाँ पर एक्स बाय में ए है और ये वाई बाय में बी है और जेड बाय में बी, इसकी वैल्यू रखेंगे तो एक्स की वैल्यू कितनी है मेरे पास माइनस वन और ये वन, वाई की वैल्यू कितनी है मेरे पास है फोर, इसकी बी की वैल्यू टू, इसकी वैल्यू कितनी है माइनस का थ्री और ये थ्री। इससे ये कट जाएगा, इससे टू कट के टू आ जाएगा, इससे कट के ये आ जाएगा, तो ये आ जाएगा माइनस वन का क्यूब माइनस वन होता है, प्लस का टू का क्यूब कितना हो जाएगा एट हो जाएगा आपका, और ये माइनस का वन हो जाएगा। तो माइनस का वन माइनस का वन माइनस का टू और एट में से जाएंगे तो सिक्स, यानी इसका जो आंसर आएगा वो पॉजिटिव में सिक्स आना चाहिए। बट यहाँ देखा तो मेरा फिर अल्फ़ाबेट्स में वैल्यूज़ है और अलजेब्रा में, तो देखिए एक्स वाई जेड का मल्टीप्लाई करा तो मेरे पास में ट्वेल्व आया, ए बी सी का मल्टीप्लाई सिक्स आया, तो उसको सोल्व करेंगे तो टू आएगा, जबकि बराबर आना चाहिए सिक्स के, तो ये मेरा इसका आंसर हो नहीं सकता, और बी वाला तो वैसे नहीं है। अब एक्स वाई जेड की जो वैल्यू है वो मेरे पास में ट्वेल्व है, यहाँ पर रख दे ट्वेल्व, और ए बी सी के सिक्स है, इसे डिवाइड करेंगे तो कितना का टू, यानी कि तीन दूनी छः, यानी कि ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। यहाँ पर रखेंगे तो इसकी वैल्यू कितनी आएगी आपकी ट्वेल्व, इसकी वैल्यू सिक्स, तो सोल्व करेंगे तो ये फोर आएगा, यानी कि ऑप्शन जो मेरे पास में सी होगा वो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा। अगर आप इस तरह से नहीं करना चाहते तो फिर आप फॉर्मूले की तरफ बढ़ते हैं, और फॉर्मूला क्या कहता है मेरा इसका, वो ये कहता है कि भाई अगर x बाय में a प्लस का y बाय में b प्लस का जेड बाय में सी और इन तीनों की वैल्यू अगर ज़ीरो के बराबर है तो मैं कह सकता हूँ आपका एक्स का एक्स बाय में ए का क्यूब प्लस में वाई बाय में बी का क्यूब प्लस में जेड बाय में सी का क्यूब is equal to में थ्री इंटू में एक्स बाय में ए इंटू में वाई बाय में बी इंटू में जेड बाय में सी। ये इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा और जो कि मुझे ऑप्शन सी में दिखाई दे रहा है। तो मुझे अभी इनको सॉल्व करना है। कैसे सॉल्व करेंगे? देखिए यहाँ पर मुझे एक वैल्यू दे रखी है एक्स is equal to में ए बी माइनस का सी, तो ए को इधर ले आएँगे तो ये एक्स बाय में ए is equal to value हो जाएगी मेरे पास में बी माइनस का सी। सेम इसको निकालेंगे तो वाई बाय में आपका बी is equal to में क्या हो जाएगा आपका सी माइनस का ए, जेड is equal to क्या हो जाएगा आपका जेड जेड is equal to में सी माइनस का ए बाई बी था, सी को नीचे ले आए तो सी माइनस का बी हो जाएगा। इन तीनों को अगर ऐड करेंगे तो ये ये तीनों ऐड हो जाएँगे, इसके बराबर आ जाएँगे। अब इन तीनों का समेशन करते हैं तो ये माइनस का बी है, ये पॉजिटिव बी होगा, कट जाएगा। ये पॉजिटिव सी है, ये पॉजिटिव सी है और ये नेगेटिव सी है, ये कट जाएगा। सॉरी, ये मेरे पास में क्या आपका ए है, यहाँ पर ये क्या है मेरा ए है, तो ये मेरे पास में, ये मेरे पास पॉजिटिव है और ये मेरे पास नेगेटिव है, ये सी मेरे पास नेगेटिव है और ये पॉजिटिव कट जाएगा, यानी कि इसकी वैल्यू जीरो आ जाएगी, यानी इसका समेशन जीरो आ रहा है तो फॉर्मूला यूज करेंगे तो आंसर मेरा ऑप्शन सी आएगा। आई होप आप सभी को क्वेश्चन समझ में आया होगा।